रेडी। हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे। तो बच्चों रोज़ाना की तरह हम आज आपके लिए लेकर आए हैं Anatomy of Flowering Plants के PYQs को। मॉर्निंग में आर आर सर ने आपको इसकी एनसीईआरटी रिवीजन का सेशन था और I hope कि आपको अच्छे से चैप्टर क्लियर हुआ होगा। जितने भी आपके डाउट थे वो सभी चीज़ें क्लियर हुई होंगी और अब हम उसको और अच्छे से क्लियर करने के लिए यहाँ पर आ गए हैं। जो क्वेश्चंस के, जो PYQs के आपके डाउट हैं, उन सभी को हम यहाँ पर सोल्व करने वाले हैं। तो चलिए अपने वक्त को ख़राब ना करते हुए स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन। बच्चों हम यहाँ पर उन्हीं क्वेश्चंस को लेकर आए हैं जो आपके अभी एनटीए ने जो न्यू सिलेबस आया है वो वाले जो क्वेश्चन है, मतलब सेकेंडरी ग्रोथ हटा दिया है, तो हम यहाँ पर सेकेंडरी ग्रोथ के जो क्वेश्चंस हैं उनको लेकर हम यहाँ नहीं आए हैं। सेकेंडरी ग्रोथ से पहले जितने भी क्वेश्चंस आए हैं पिछले दस सालों में, वो सारे क्वेश्चंस आज हम डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है बच्चों, तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है यहाँ पर हमसे कि interfascicular cambium develops from the cells of. Interfascicular cambium की यहाँ पर हम बात हो रही है, तो हम जानते हैं बच्चों कि इंटरफेसिकुलर कैम्बियम कैसे और कहाँ डेवलप होती है। ठीक है, चलिए तो ये मैंने लिया एक, इसको समझते हैं, टीएस लिया मैंने एक, ठीक है, और ये मैं ले रहा हूँ स्टीलर रीजन में। आप बच्चे जानते हैं, आपने अभी आप प्रिपेयर कर रहे होंगे अच्छे से, आपने PYQs भी लगाने की कोशिश की होगी, तो आप पता होगा आपने चैप्टर पढ़ा हुआ है कि स्टीलर रीजन में क्या क्या आता है और एक्स्ट्रा स्टीलर रीजन में क्या क्या आता है। तो हम देख रहे हैं कि स्टीलर रीजन के अंदर पेरिसाइकल, वैस्कुलर बंडल्स और पिथ हमें देखने को मिलता है। तो ये मैंने टीएस लिया है और यहाँ हम क्या दिखाएंगे, वैस्कुलर बंडल्स को यहाँ पर हम शो करेंगे। तो मान लीजिए ये मैंने एक डाइकोट क्या लिया है, डाइकोट स्टेम का टीएस लिया, और ये क्या है हमारे पास, वैस्कुलर बंडल्स हैं। ये हमारे पास क्या है, वैस्कुलर बंडल्स हैं। चलिए ये हमारे पास वैस्कुलर बंडल, ये मैंने यहाँ पर वैस्कुलर बंडल को दिखा दिया। ठीक है, अब हमसे क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है कि जो इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम, सॉरी इंटरफेसिकुलर कैम्बियम जो है वो कैसे डेवलप होती है और कहाँ पर डेवलप होती है। ठीक है, तो मैं जानता हूं कि यहाँ पर क्या है हमारे पास, इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम प्रेजेंट होती है। ठीक है, अंदर की तरफ जाइलम होता है, ये आप सभी को पता है। बाहर की तरफ हमें फ्लोएम देखने को मिलता है, ये आप जानते हैं। ठीक है बच्चों, यहाँ पर क्या एक पिथ हमें देखने को मिलेगा बीच में, क्लियर। ठीक है, तो क्या पूछा गया इंटरफेसिकुलर कैम्बियम के बारे में। तो हम जानते हैं बच्चों कि यहाँ पर कुछ सेल्स होती हैं जिन्हें हम बोलते हैं मेडुलरी रेज। क्या बोलते हैं हम, मेडुलरी रेज, या हम बोलते हैं उसको मेडुलरी रेज, और हम क्या बोलते हैं इसको, मेड्यूला, या फिर हम इसको बोलेंगे पिथ। और पिथ से पिथ रेज निकल रही है, या तो हम दो नाम है, पिथ रेज बोल लो या फिर मेडुलरी रेज बोल लो। पिथ का एक और नाम है, वो है हमारे पास मेड्यूला, ठीक है। तो मेड्यूला से रेज निकल रही हैं, इसको मैंने कहा मेड्यूलरी रेज। जैसे हम सन देखते हैं और सन से सन रेज निकली हुई होती है, उसी तरीके से यहाँ पर मेड्यूला से मेड्यूलरी रेज यहाँ पर निकल रही हैं, ठीक है। तो इंटरफेसिकुलर कैम्बियम कैसे बनी बच्चों? मेड्यूलरी रेज की जो कुछ सेल्स हैं, ठीक है, मेड्यूलरी रेज की जो ये सेल्स हैं, ये क्या है, डिवीजन स्टार्ट होता है इनके अंदर और एक रिंग का फॉर्मेशन करती हैं। क्या करती हैं? डिवीजन स्टार्ट हुआ और एक रिंग का फॉर्मेशन किया, इसको मैंने कहा इंटरफेसिकुलर कैम्बियम। क्या कहा बच्चों? इंटरफेसिकुलर कैम्बियम। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, कहां से डेवलप हुई? मेडुलरी रेज से। मेडुलरी रेज से किसका फॉर्मेशन हुआ? इंटरफेसिकुलर कैम्बियम का फॉर्मेशन हुआ। I hope कि आपको क्लियर हुआ होगा। ठीक है बच्चों, जल्दी जल्दी जुड़ जाइए, अभी हमारा पहला ही क्वेश्चन आया है, ठीक है, और आपको भी आंसर करना है, ठीक है। करो पहले क्यों नहीं हटी है बच्चों? पारस बेटा हट चुकी है सेकेंडरी ग्रोथ। आप एनटीए के सिलेबस में जाइए और वहां आप देखिए जो सेकेंडरी ग्रोथ है इस चैप्टर में वो हटा दी गई है, लेकिन जो आपको स्टार्टिंग वाला जो टिश्यू वाला टॉपिक है वो आपको पढ़ना है, ठीक है, ठीक है। चलिए, तो आंसर यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, दो आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए you are very good very good, बहुत बढ़िया सर। 2023 के लिए एनटीए का सिलेबस में बेटा हट चुका है सेकेंडरी ग्रोथ, ठीक है। आप थोड़ा सा इसमें सर्च करके आइए, मैं बोल रहा हूँ आपको कि इसमें सेकेंडरी ग्रोथ अभी नहीं है और इस साल इसमें से क्वेश्चन भी नहीं आएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। You are given a fairly old piece of dicot stem and a dicot root. चलिए हमने क्या किया, एक पीस लिया डाइकोट स्टेम और डाइकोट रूट का, एक पुराना पेड़ है, पुराना प्लांट लिया हमने, उसका हम एक पीस कट करके लाए और किसका, रूट और स्टेम दोनों का। आगे चलते हैं। Which of the following anatomical structure will you use to distinguish between the two. चलिए हमने क्या किया, एक डाइकोट स्टेम का पीस लिया और एक डाइकोट रूट का पीस कट करके लाए, और अब यहाँ हमसे ये पूछ रहा है कि हम इन दोनों में डिफरेंस कैसे देखेंगे। मेरे पास दो पीस हैं, ठीक है, ये मेरे पास है डाइकोट स्टेम, इसको मैं डीएस से डिनोट करता हूं, और ये मेरे पास है डाइकोट रूट। क्लियर? ये मैंने किसका टीएस लिया, डाइकोट स्टेम, और ये है मेरे पास डाइकोट रूट का स्टेम। ठीक है, अब पूछा ये जा रहा है कि हम इसको कैसे डिफरेंशिएट करें, हम कैसे पहचानेंगे कि ये डाइकोट स्टेम है और ये डाइकोट रूट है। ठीक है, तो हम वही बात करते हैं वापस से, वही स्टीलर रीजन का मैंने यहाँ पर टीएस लिया और ये मैंने डाइकोट स्टेम में आपको दिखाया था कि हमें वेस्कुलर बंडल्स जो कैसे दिखाई देते हैं, एंडार्क वेस्कुलर बंडल्स दिखाई देते हैं। ठीक है, एंडार्क का मतलब जो एंड है वो अंदर है, प्रोटोजाइलम अंदर की तरफ और मेटाजाइलम हमें बाहर की तरफ दिखाई देगा। और इसमें क्या था, इसमें जस्ट उल्टा था, इस तरीके से। क्लियर हुआ? इस तरीके से हमें देखने को मिलेगा यहाँ पर। ठीक है, डाइकोट स्टेम के अंदर क्या हुआ कि जो प्रोटोजाइलम था, जो प्रोटोजाइलम था वो क्या था, अंदर की तरफ, और यहाँ रूट के अंदर क्या हुआ, प्रोटोजाइलम कैसा है, हमें बाहर की तरफ दिखाई दे रहा है। तो दोनों के अंदर अगर हमें डिफरेंस करना है बच्चों तो हम क्या करेंगे कि प्रोटोजाइलम की पोजीशन को हम देख लेंगे कि प्रोटोजाइलम अंदर कहाँ पर है और प्रोटोजाइलम बाहर कहाँ है। अंदर कहाँ होगा, डाइकोट स्टेम के अंदर अंदर देखने को मिलेगा, और प्रोटोजाइलम बाहर कहाँ देखने को मिलेगा हमें, डाइकोट रूट के अंदर। तो ऑप्शंस रीड करते हैं, secondary xylem, secondary phloem, protoxylem and cortical cells. तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, हम प्रोटोजाइलम की पोजीशन को देखकर यह पहचान लेंगे कि ये डाइकोट रूट है या फिर डाइकोट स्टेम है। क्लियर हुआ? क्लियर हुआ बेटा? चलिए बच्चों, ठीक है, next question, tracheids differ from other tracheary elements. ठीक है भैया, क्या बात हो रही है यहाँ पर, ट्रेकरी एलिमेंट्स की बात हो रही है, मतलब जाइलम और xylem vessel and xylem tracheid की हमसे यहाँ पर बात की जा रही है। तो पूछा जा रहा है हमसे कि जो ट्रेकीड्स हैं वो बाकी जो ट्रेकरी एलिमेंट्स हैं उससे डिफर कैसे हैं, मतलब उससे डिफरेंट कैसे है। ठीक है, तो ट्रेकरी एलिमेंट में हम देखते हैं कि ट्रेकरी एलिमेंट में हम वेसल की बात करते हैं, तो वेसल और ट्रेकीड के अंदर यहाँ हमें डिफरेंट डिफरेंशिएट डिफरेंशिएशन करना है। ठीक है, पहला ऑप्शन है हैविंग कैस्पेरियन स्ट्रिप्स। बच्चों कैस्पेरियन स्ट्रिप्स हमें एंडोडर्मिस के अंदर देखने को मिलती है, एंडोडर्मिस के अंदर हमें कैस्पेरियन स्ट्रिप्स देखने को मिलती हैं, तो ये तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा गलत। ठीक है, बीइंग इम्परफोरेटेड, बिल्कुल सही बात यहां पर कही गई है कि बीइंग इम्परफोरेटेड, हम देखते हैं कि जो ट्रेकीड्स होती हैं बच्चों, वो ट्रेकीड्स कैसी होती है, इस तरीके से हमें ट्रेकीड्स का अरेंजमेंट दिखाई देता है। ठीक है, और उसका जो ओपनिंग होते हैं, ये एंड जो होते हैं, ये कैसे होते हैं, इम्परफोरेटेड हमें देखने को मिलते हैं, इम्परफोरेटेड हमें देखने को मिलते हैं। वहीं अगर मैं वेसल की बात करूं तो वेसल में बच्चों हमें परफोरेशन देखने को मिलते हैं, इस तरीके से हमें वेसल देखने को मिलती है। तो हमें यहाँ क्या मिला, बिल्कुल टेपरिंग एंड थे, क्लोज हैं, तो यहाँ कहा क्या कहा मैंने, इम्परफोरेटेड, और ये क्या है, परफोरेटेड, ये क्या है, परफोरेटेड। क्लियर हुआ? तो हमें यहाँ पर क्या देखने को मिल रहा है, ट्रेकीड एंड वेसल के अंदर हमें क्या डिफरेंस देखने को मिला कि ये इम्परफोरेटेड है और ये क्या है, परफोरेटेड है। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या हो जाएगा, बीइंग इम्परफोरेटेड। ये हमें यहाँ पर डिफरेंट, डिफर है यहाँ वेसल और ट्रेकीड का। क्लियर हुआ यहाँ तक? नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। ठीक है, a major characteristics of monocot root is the presence of. ठीक है बच्चों, या क्या पूछ रहा है हमसे कि मोनोकोट रूट का हमें मेजर कैरेक्टर यहाँ पर हमें देखना है, किसका देखना है, मोनोकोट रूट का। ठीक है, चलिए पहला पढ़ते हैं, स्केटर्ड वेस्कुलर बंडल्स। हम जानते हैं स्केटर्ड वेस्कुलर बंडल हमें मोनोकोट स्टेम के अंदर देखने को मिलते हैं। मोनोकोट, मोनोकोट स्टेम के अंदर हमें स्केटर्ड वेस्कुलर बंडल्स हमें देखने को मिलते हैं। और ये आप जानते हैं कि बीच में इस तरीके से हमें ये मान लो ये मैंने एक टीएस लिया मोनोकोट स्टेम का, और इस तरीके से बिखरे हुए, स्केटर्ड का मतलब बिखरे हुए वेस्कुलर बंडल्स हमें देखने को मिलते हैं। तो ये तो बात हमारी गलत हो गई, तो ये ऑप्शन हमारा हो जाएगा रॉन्ग। चलिए, vasculature without cambium, vasculature without cambium, तो ये बात हमें बिल्कुल सही लग रही है बच्चों। बताइए इसका आंसर क्या होगा? वेस्कुलेचर विदाउट कैम्बियम मतलब वेस्कुलर बंडल्स के बीच में कैम्बियम एब्सेंट होती है। वेस्कुलर सॉरी वेस्कुलर बंडल्स के वेस्कुलर बंडल्स के बीच में हमें क्या देखने को मिलेगी यहाँ पर, कैम्बियम हमें देखने को नहीं मिलेगी यहाँ पर। ठीक है, तो वेस्कुलेचर विदाउट कैम्बियम ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, आप जानते हैं कि मान लो ये मैंने एक वेस्कुलर बंडल लिया, ठीक है, और वेस्कुलर बंडल के बीच में अगर कैम्बियम प्रेजेंट है, वेस्कुलर बंडल के बीच में अगर कैम्बियम प्रेजेंट है तो ये क्या होगा हमारा, डाइकोट की बात कर ली मैंने यहाँ पर। ठीक है, लेकिन हम जानते हैं कि मोनोकोट के अंदर सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होती और कैम्बियम क्या करती है, सेकेंडरी ग्रोथ करवाती है प्लांट की। ठीक है, तो यहाँ पर तो क्या है कि बाहर की तरफ और अंदर की तरफ जाइलम और फ्लोएम बनेंगे, तो डाइकोट क्या होता है, बड़ा प्लांट होता है, उसको अपनी गर्थ को इंक्रीज करना है। ठीक है, और गर्थ इंक्रीज क्यों करे, करेगा, उसके लिए हमें कैम्बियम की जरूरत पड़ेगी। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर हमें बात हो रही है मोनोकोट की, और मोनोकोट की लाइफ ही बहुत कम होती है और पतले पतले प्लांट होते हैं, सेकेंडरी ग्रोथ नहीं करनी है, तो उसमें क्या है, हमें क्या देखेगी, कैम्बियम एब्सेंट होगी। तो यहाँ क्या लिखा हुआ है, वेस्कुलेचर विदाउट कैम्बियम, मतलब ऐसा वेस्कुलर बंडल हमें देखने को मिलेगा और यहाँ क्या होगा, जाइलम और फ्लोएम, बीच में हमें कोई कैम्बियम देखने को नहीं मिलेगी, तो हमारा आंसर हो जाएगा vasculature without cambium. Clear? Clear? चलिए very good, very good. Next question, vascular bundles in vascular bundles in monocot are considered close because. ठीक है भैया, वही बात आ गई जो पहले क्वेश्चन मैंने आपसे डिस्कस किया है, वही वाली बात यहाँ पर हो रही है। वेस्कुलर बंडल की बात हो रही है और मोनोकोट प्लांट की बात हो रही है, उसको हम क्लोज क्यों बोलते हैं? ठीक है, वापस से डिस्कस करते हैं इस बात को हम। ये मैंने बना दिया वापस से वेस्कुलर बंडल, क्लियर, और ये मैंने एक और बना दिया वेस्कुलर बंडल। ठीक है, अब यहां पर हमें देखेंगे बाहर की तरफ हमें फ्लोएम, अंदर की तरफ हमें जाइलम देखने को मिलता है, और बीच में अगर कैम्बियम प्रेजेंट है तो डाइकोट की बात हो रही है, और बीच में अगर हमें कैम्बियम एब्सेंट दिख रही है तो मोनोकोट की बात हो रही है। क्लियर हुआ? तो मोनोकोट के अंदर हमें क्या देखेंगे, क्लोज। अब क्लोज हमने क्यों कहा, क्योंकि इसके अंदर क्या है, कैम्बियम प्रेजेंट है, तो हम इसको कहेंगे ओपन वेस्कुलर बंडल। क्लियर? इसके अंदर कैम्बियम एब्सेंट है, मतलब कैम्बियम नहीं है, तो इसको मैं क्या कहूंगा, क्लोज्ड वेस्कुलर बंडल। क्लियर हुआ? तो यहां पर हमारा आंसर हो जाएगा बच्चों cambium is absent, one answer हमारा यहां पर हो जाएगा। क्लियर? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। Specialised epidermal cells surrounded the guard cells are called. क्या बात हो रही है? Specialised epidermal cells surrounded the guard cells. Guard cells क्या होती हैं? हम जानते हैं बच्चों की गार्ड सेल्स क्या होती है, स्टोमेटा होते हैं, ठीक है, और इस तरीके से हमें देखने को मिलती है गार्ड सेल। इनर वाली जो लेयर होती है वो क्या होती है, थिक होती है, ये मैंने थिक इनर लेयर बना दी, और आउटर लेयर कैसी होती है इसकी, थिन होती है। अब इसको कवरिंग के लिए कुछ स्पेशलाइज्ड सेल्स होती हैं बच्चों, जो क्या करती हैं, इसको कवर करके रखती हैं, और उन स्पेशलाइज्ड सेल का क्या नाम है, सबसिडरी सेल्स। क्या बोलते हैं हम इसको, सबसिडरी सेल्स बोलते हैं। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, clear, subsidiary cells. Simple question, बिल्कुल कोई दिक्कत यहाँ पर एनसीईआरटी की बिल्कुल लाइन से लिया गया है, एनसीईआरटी बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है, तो यहाँ पर आपको दिक्कत आनी ही नहीं चाहिए। क्लियर?
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Cortex is the region found between, ठीक है, हमें यहाँ पर कॉर्टेक्स की बात की जा रही है और कॉर्टेक्स किसके बीच में प्रेजेंट हो रहा है, किसके बीच में पाया जाता है, ये यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है। चलिए देखते हैं, इसको भी समझते हैं इस क्वेश्चन को। ठीक है, तो हमसे बात आप जानते हैं कि सबसे बाहर की तरफ एपिडर्मिस देखने को मिलती है हमें, क्लियर। ठीक है, तो हमने क्या, cortex is the region found between, किसके बीच में पाया जाता है। अब अगर मैं बात करूं यहाँ पर स्टेम की, मैं यहाँ पर टीएस ले रहा हूं, तो हमें देखने को मिलेगी अंदर की तरफ हाइपोडर्मिस। मान लो कि एक ये डाइकोट स्टेम है, क्लियर, या फिर हम इसको मोनोकोट स्टेम, आप जैसा समझें। ये मैंने एक डाइकोट का यहाँ पर टीएस लिया है, अंदर की तरफ हमें हाइपोडर्मिस देखने को मिलेगी। क्लियर हुआ, ये मैंने हाइपोडर्मिस को शो कर दिया। चलिए ये हाइपोडर्मिस हो गई। इसके अंदर क्या देखने को मिलेगी हमें, इसके अंदर हमें जनरल कॉर्टेक्स देखने को मिलेगी। ये मैंने बना दी यहां पर कॉर्टेक्स, क्लियर। अब आगे बात करते हैं और इसके अंदर हमें क्या देखने को मिलेगी, यहां पर हमें एंडोडर्मिस देखने को मिलेगी। ये मैंने एंडोडर्मिस की लेयर बना दी, क्लियर। तो एंडोडर्मिस और ऊपर की क्या है, एपिडर्मिस। सबसे आउटर मोस्ट लेयर क्या थी, एपिडर्मिस, उसके अंदर हाइपोडर्मिस, क्लियर। और ये क्या है हमारे पास, ये है कॉर्टेक्स या फिर जनरल कॉर्टेक्स, और ये क्या है हमारे पास, एंडोडर्मिस। ठीक है बच्चों, ये हमारे पास क्या है, एंडोडर्मिस। तो यहाँ पर ऑप्शंस देखिए, पेरिसाइकल एंड एंडोडर्मिस बिल्कुल नहीं, पेरिसाइकल तो एंडोडर्मिस के भी अंदर प्रेजेंट होती है, क्लियर। एंडोडर्मिस एंड पिथ बिल्कुल नहीं होगा। कॉर्टेक्स कहाँ दिखाई दे रही है हमें, बाहर दिखाई दे रही है, clear. Endodermis and vascular bundles बिल्कुल नहीं, एंडोडर्मिस तो ये है और वेस्कुलर बंडल्स और अंदर की तरफ प्रेजेंट होते हैं, तो ये भी बात गलत हो गई। तो बात सही कहाँ हुई हमारी, फोर्थ ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, एपिडर्मिस एंड स्टील। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर क्या देखा हमने, ये क्या है, एपिडर्मिस और एंडोडर्मिस, इन दोनों के बीच में हमें क्या दिखाई देती है, कॉर्टेक्स प्रेजेंट होती है। तो स्टील की बात यहाँ पर हो रही है बच्चों, हमें घबराना नहीं है स्टील को सुन के। स्टील क्या होता है, जो एंडोडर्मिस वाला पार्ट होता है, एंडोडर्मिस के अंदर वाला जितना भी है वो क्या है, स्टीलर रीजन, और बाहर वाला क्या है, एक्स्ट्रा स्टीलर रीजन। तो ये क्या हो गई, स्टील की बाउंड्री हो गई स्टीलर रीजन की। तो इसके बाहर क्या प्रेजेंट है, ये मैं इसको स्टील मान रहा हूं और एपिडर्मिस, तो स्टील और एपिडर्मिस के बीच में हमें कॉर्टेक्स देखने को मिलती है। ठीक है, क्लियर।
Next question, Casparian strips occur in, वही बात हो गई वापस से, कैस्पेरियन स्ट्रिप्स कहाँ प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। तो बच्चों आप जानते हैं कि कैस्पेरियन स्ट्रिप्स हमें एंडोडर्मिस के अंदर देखने को मिलती है। तो मैं वही डायग्राम वापस ड्रॉ करूं कि यहाँ पर ब-, सबसे बाहर हमें क्या देखने को मिलेगी, एपिडर्मिस। फिर हम बात कर रहे हैं कैस्पेरियन स्ट्रिप्स के बारे में, तो हम देखेंगे कि उसमें हमें हाइपोडर्मिस देखने को नहीं मिलती है रूट के अंदर, ठीक है। तो वही डायग्राम वापस से हम शो करते हैं, ये हमने ड्रॉ कर दिया यहाँ पर सबसे बाहर वाली लेयर एपिडर्मिस, ठीक है। और यहाँ उसके नीचे हमें क्या देखने को मिलेगी, कॉर्टेक्स, क्लियर, क्योंकि रूट के अंदर हमें हाइपोडर्मिस की जरूरत नहीं है तो हमने वहां पर शो नहीं किया, रूट को हाइपोडर्मिस की जरूरत नहीं है। तो हमने देखा एपिडर्मिस, कॉर्टेक्स, और कॉर्टेक्स के अंदर हमें देखने को मिलती है बच्चों बैरल शेप्ड एंडोडर्मिस। क्या देखने को मिलती है, बैरल शेप्ड, मतलब बैरल का मतलब ढोलक की तरह। जब शादियों में गाने बजाने में जाते हैं तो हम ढोलक बजाती हैं औरतें, पुरानी औरतें, तो वो ढोलक के आकार की उस तरीके हमें यहाँ पर एंडोडर्मिस देखने को मिलती है। और उसकी लेयर पर टेंजेंशियल वॉल और रेडियल वॉल पर क्या होता है बच्चों, डिपोजिशन हो जाता है सुबेरिन का। किसका डिपोजिशन हो जाता है, सुबेरिन का डिपोजिशन हो जाता है। उसको हम बोलते हैं कैस्पेरियन स्ट्रिप्स। इसको हम क्या बोलेंगे, कैस्पेरियन स्ट्रिप्स। और कहाँ पर नहीं होता है, कहाँ नहीं होता है, जहां पर जाइलम बंडल होते हैं वहां पर कैस्पेरियन स्ट्रिप्स नहीं पाई जाती, लेकिन बाकी जो भी एरिया होता है पूरा एक राउंड है, पूरे राउंड के अंदर हमें कैस्पेरियन स्ट्रिप्स देखने को मिलेगी। और जहां जहां वेस्कुलर बंडल होंगे वहां हमें कैस्पेरियन स्ट्रिप्स देखने को नहीं मिलेंगी। क्लियर। तो यहाँ पर क्या बात हो गई, ये हमारा क्या है, टेंजेंशियल वॉल और रेडियल वॉल पर क्या है, सुबेरिन का डिपोजिशन हो गया, और इसको मैंने कहा कैस्पेरियन स्ट्रिप्स। तो कहाँ प्रेजेंट होती हैं, Casparian strips occurs in epidermis, pericycle, cortex या एंडोडर्मिस। क्या आंसर होगा हमारा, मैंने बना दी यहाँ पर ये एंडोडर्मिस। क्लियर। तो यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा चार। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बात हो रही है घास की। Grasses leaves curl inward during very dry weather, select the most appropriate reason from the following. चलिए बात हो रही है घास की, तो क्या है, ग्रास लीव कर्ल इनवर्ड। क्या हुआ भैया कि घास की जो लीव्स हैं वो क्या हुआ, अंदर की तरफ इनवर्ड हो गई। क्यों हुई इनवर्ड, देखते हैं options. Shrinkage of air space in spongy mesophyll, बिल्कुल बात गलत है। टाइलोजेज इन वेसल्स, टाइलोज तो वेसल के अंदर बनते हैं, वो भी बात गलत है। क्लोजर ऑफ स्टोमेटा, स्टोमेटा की कोई बात है ही नहीं। फ्लेसिडिटी ऑफ बुलीफॉर्म सेल्स, हम हम जानते हैं कि बुलीफॉर्म सेल्स क्या होती हैं, लार्ज एम्प्टी कलरलेस जो सेल्स होती हैं, एनसीईआरटी की सीधी लाइन है। जब क्या होता है बच्चों, लीफ के अंदर जब वाटर ज़्यादा होता है तो वो टर्जिड हो जाती है, वाटर बहुत ज़्यादा हो जाता है, ऐसे फैल जाती हैं। क्लियर। और जब उनके अंदर वाटर की कमी आती है तो वाटर की कमी आती है, स्कारसिटी फेस करते हैं और फिर वो अंदर की तरफ कर्ल हो जाती है। तो क्या हुआ, फ्लेसिडिटी ऑफ बुलीफॉर्म सेल्स हमारा यहाँ पर आंसर हो जाएगा। क्लियर। एनसीईआरटी की बिल्कुल लाइन है, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं, चलिए बच्चों, ठीक है, very good very good. Xylem translocates, ठीक है भैया, जाइलम जो है वो रूट से स्टेम के अंदर क्या क्या चीज़ों का ट्रांसलोकेशन करता है, क्या क्या चीज़ों को पहुंचाता है। चलिए बात करते हैं। वाटर ओनली बिल्कुल नहीं, बाकी चीज़ें भी हैं। वाटर एंड मिनरल्स बिल्कुल ओनली आ गया यहाँ पर बच्चों, तो ये बात हमारी गलत हो गई। Water, mineral, salt and some organic nitrogen only, ठीक है, चलो ऑप्शन रीड करते हैं आगे। वैसे तो अगर चारों यहाँ पर ओनली नहीं लगा होता तो चारों सही हो सकते थे, ठीक है। फोर्थ करते हैं, water, mineral salts, some organic nitrogen and hormones, तो हमारा ये आंसर हो जाएगा यहाँ पर। इन सभी चीज़ों का ट्रांसलोकेशन कौन करता है, जाइलम करता है। Clear. Next question, in the dicot root the vascular cambium originate from. Dicot root की बात हो रही है बच्चों, ऐसे क्वेश्चंस के अंदर बच्चे क्या होते हैं, ऑप्शंस थोड़े से ऐसे आ जाते हैं जो समझ में नहीं आते और फिर वो आंसर गलत करके आ जाते हैं, ठीक है। तो बात क्या हो रही है, डाइकोट रूट के बाद के बारे में बात हो रही है कि dicot root the vascular cambium originates from, कहाँ से वेस्कुलर कैम्बियम कहाँ से ओरिजिनेट होती है। क्लियर। ऑप्शंस रीड करते हैं। Tissue located below the phloem bundle and a portion of pericycle tissue above the protoxylem. तो ये ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही हो रहा है, इसको हम समझते हैं सबसे पहले, ठीक है। ये मैंने वापस से वही टीएस लिया प्लांट का। क्लियर। बात हो रही है डाइकोट रूट की, तो वेस्कुलर बंडल मुझे कैसे देखने को मिलेंगे, एक्सार्क वेस्कुलर बंडल, मतलब प्रोटोजाइलम बाहर की तरफ दिखाई देगा। क्लियर। और डिफरेंट रेडियस पर दिखाई देंगे तो फ्लोएम हमें अलग दिखाई देगा। ये बात भी बिल्कुल क्लियर है, आप सभी बच्चों ने ये चीज़ें पढ़ रखी हैं, ठीक है। तो जाइलम और फ्लोएम डिफरेंट रेडियस पर है, तो मतलब रेडियल वेस्कुलर बंडल है। अब ऑप्शन में हमसे क्या कह रहा है कि trans tissue located below the phloem. अब बात हो रही है बिलो द फ्लोएम की, तो फ्लोएम के नीचे यहाँ पर कोई टिश्यू प्रेजेंट है और उस टिश्यू का नाम है कंजक्टिव टिश्यू, ठीक है बच्चों। जैसे मैंने अभी पिछले क्वेश्चंस में आपको बताया था डाइकोट स्टेम के बारे में, जहां पर मेडुलरी रेज प्रेजेंट थी और उससे इंटरफेसिकुलर कैम्बियम का फॉर्मेशन हो रहा था। क्लियर। तो उसी तरीके से ये डाइकोट रूट है और वहां पर यहाँ पर मेडुलरी रेज ना होकर उसकी जगह पर क्या प्रेजेंट होता है, कंजक्टिव टिश्यू हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। तो डाइकोट रूट के अंदर हमें कंजक्टिव टिश्यू देखने को मिलता है, कहाँ पर? फ्लोएम के जस्ट नीचे। तो ये हमारे पास क्या है? ये फ्लोएम है, ये फ्लोएम है, ये फ्लोएम है, ठीक है, ये फ्लोएम है। इसके नीचे हमें टिश्यू देखने को मिला। अब ये टिश्यू क्या है? इसकी सेल्स वापस से क्या होती हैं? एक्टिव होती हैं और यहाँ पर एक रिंग का फॉर्मेशन करती हैं। क्या करती हैं? एक रिंग का फॉर्मेशन करती हैं इस तरीके से, ठीक है, एक्टिव हुई और यहाँ पर एक रिंग का फॉर्मेशन किया, जैसे मेडुलरी रेज की सेल्स ने किया था इंटरफेसिकुलर कैम्बियम का फॉर्मेशन, उसी तरीके से यहाँ पर क्या हुआ? <coughs> रिंग का फॉर्मेशन हुआ। अब ये रिंग क्या है? पूरी नहीं है, आधी अधूरी रिंग है। अब दूसरा काम क्या है कि पेरिसाइकल को भी काम करना पड़ेगा। तो आगे क्या बात हो रही है कि tissue located below the phloem bundle, ठीक है, बिलो द फ्लोएम बंडल, ये कंजक्टिव टिश्यू हो गया, and a portion of pericycle tissue above the protoxylem. तो प्रोटोजाइलम कहां पर है? ये प्रोटोजाइलम है ऊपर की तरफ। तो यहाँ की कुछ सेल्स पेरिसाइकल की ये क्या होती हैं? एक्टिव होती हैं और इसको जोड़ने का काम करती हैं इस तरीके से। क्लियर? तो ये हमारे पास क्या है? एक वेवी रिंग का फॉर्मेशन होता है प्रोटोजाइलम के ऊपर की सेल्स। इस तरीके से क्या है, एक वेवी रिंग का फॉर्मेशन हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। तो क्या पूछा हमसे? वही बात हो गई कि in dicot root the vascular cambium originate from, तो कहाँ से हुई? इस तरीके से डाइकोट रूट के अंदर वेस्कुलर कैम्बियम का फॉर्मेशन होता है। आई होप की चीजें क्लियर हुई होंगी। ठीक है बच्चों, तो हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर वन। चलिए आगे चलते हैं, यहां तक क्लियर है। Next question, regeneration of damage growing grass following the grazing in largely due to. ठीक है भैया, बात क्या हो रही है यहाँ पर कि घास उग रही है, अब उसको खाया किसने? बैल, बकरी, गाय, भैंस, कोई भी आया और उस घास को खा गई। ठीक है, अब घास तो खा लिया। अब हम जानते हैं कि जो अपना स्टेम होता है या फिर स्टेम के टिप पर क्या एपिकल मेरिस्टेम प्रेजेंट होता है। ठीक है, तो मान लो कि ये मैंने ग्रास, ये क्या है, घास है, घास बना दी, और ये क्या है इसका एपिकल मेरिस्टेम है। ठीक है, यहाँ पर मेरिस्टेमेटिक सेल्स दिखाई देंगी हमें। क्लियर, बिल्कुल सिंपल चीज़, आप जानते हैं ये वाली बात को। ठीक है, तो यहाँ पर क्या दिखाई देंगी मुझे, एपिकल मेरिस्टेम है, मेरिस्टेमेटिक सेल्स हमें दिखाई देंगी। और हम जानते हैं कि अगर किसी प्लांट को अगर हम यहाँ टिप से काट दें तो वो वहाँ से दोबारा ग्रो नहीं हो सकता, वो साइड से ही ग्रो करेगा, क्योंकि उसका एपिकल मेरिस्टेम क्या है, कट चुका है। लेकिन घास के साथ ऐसा नहीं है, क्योंकि आपको पता है कि घास तो क्या है, ज़रूरत है, अब जाएंगे गाय भैंस बकरी खा के आ जाएगी, वो पंद्रह दिन बाद जाओगे वापस वहीं की वही हो जाएगी। तो ऐसा क्यों होता है? तो क्वेश्चन के अंदर पूछा गया हमसे कि जो घास है उसको क्या है, ग्रेजिंग एनिमल्स जो हैं वो खा जाते हैं, लेकिन वो फिर भी ग्रो हो जाती है। भाई ऊपर का जो एपिकल मेरिस्टेम था वो तो कट हो गया, वो तो कट हो गया, अभी दोबारा ग्रो कैसे करेगी? तो बच्चों नेचर ने इतना बढ़िया सिस्टम बनाया है कि बीच बीच में हमें क्या दिखाई देती है, इंटरकेलेरी, क्या बच्चों? इंटरकेलरी मेरिस्टेम प्रेजेंट होता है जो घास को दोबारा से ग्रो कराने का काम करेगा। क्लियर? तो बीच बीच में इंटरकेलरी मेरिस्टेम प्रेजेंट है तो घास वापस क्या होगी? उग जाएगी, वापस बड़ी हो जाएगी। तो ये काम कौन करेगा? इंटरकेलरी मेरिस्टेम। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, ज्यादा दिक्कत वाली बात है ही नहीं। क्लियर? बढ़े आगे, बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। The transverse section of a plant show following anatomical features. क्या बोल रहा है? एक ट्रांसवर्स सेक्शन लिया हुआ है, अब बताइए कि कौन से एनाटॉमिकल फीचर्स उसमें हमें दिखाई दे रहे हैं। तो हमें हमें ए बी सी डी देखना है क्या क्या चीजें हैं, ठीक है। Large number of scattered vascular bundles surrounded by a bundle sheath. अब मैं पिछले क्वेश्चन में आपको डिस्कस कर चुका हूं कि जो स्कैटर्ड वेस्कुलर बंडल्स होते हैं वो मोनोकोट के अंदर हमें दिखाई देते हैं। मोनोकोट में मोनोकोट स्टेम के अंदर हमें स्कैटर्ड वेस्कुलर बंडल दिखाई देते हैं। क्लियर? वो मैंने आपको डायग्राम से बताया कि ये मैंने एक मोनोकोट स्टेम का टीएस लिया। क्लियर? और हमें देखा कि बीच बीच में तो लार्ज साइज के स्कैटर्ड वेस्कुलर बंडल थे और छोटे छोटे कहाँ प्रेजेंट थे? पेरीफेरी की तरफ, मतलब बाहर की तरफ स्मॉल साइज के वेस्कुलर बंडल्स थे। स्कैटर्ड का मतलब क्या होता है? बिखरे हुए वेस्कुलर बंडल हमें दिखाई देते हैं। क्लियर? तो वो किसका फीचर है? मोनोकॉट स्टेम का फीचर है। तो बाकी तीन पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ी, आंसर हो जाएगा हमारा मोनोकॉट स्टेम। फिर भी पढ़ते हैं हम, large conspicuous parenchymatous ground tissue, जितना भी बीच का टिश्यू है ये सारा का सारा, ये क्या, ये जो ब्लैक ब्लैक दिखाई दे रहा है पूरा, ये क्या है? ग्राउंड टिश्यू है। क्लियर बात। Vascular bundles are conjoint and close, मैंने बताया आपको कि कॉन्जॉइंट क्या होते हैं, जो वेस्कुलर बंडल का साथ में होना, दोनों जाइलम और फ्लोएम का साथ होना, कॉन्जॉइंट, भाई टर्म बिल्कुल सीधी है, कॉन्जॉइंट साथ में, ठीक है। और क्लोज मतलब बीच में कैम्बियम नहीं है, वो मैंने आप, पहले आपको बता चुका हूँ, बीच में कैम्बियम नहीं है तो क्लोज होंगे, ठीक है। फ्लोएम पेरेनकाइमा एब्सेंट, तो फ्लोएम पेरेनकाइमा क्या है बच्चों, इसके अंदर हमें देखने को नहीं मिलता। फ्लोएम पेरेनकाइमा हमें डाइकोट स्टेम के अंदर देखने को मिलता है। आप बच्चे जानते हैं कि जो फ्लोएम पेरेनकाइमा एनसीईआरटी की लाइन है, ठीक है, कि phloem parenchyma absent in dicot stem, sorry dicot monocot stem, ठीक है। और डाइकोट स्टेम के अंदर हमें ये देखने को मिलता है, क्योंकि जो डाइकोट स्टेम होता है बच्चा वो मोटा होता है, ठीक है, गर्थ उसकी मोटी होती है, इंक्रीज करता है, सेकेंडरी ग्रोथ हो रही है। तो फ्लोएम पेरेनकाइमा क्या करेगा, जो वाटर है भाई जाइलम के जो ट्रे, ट्रेकिड और वेसल हैं वो तो ऊपर की तरफ वाटर को लेकर जाएंगे, लेकिन वाटर की रिक्वायरमेंट साइड में भी है, तो साइड में क्या करेगा ये फ्लोएम पेरेन्काइमा साइड में वाटर देगा, ठीक है। साइड में भी जरूरत है ना भाई, मोटा प्लांट है, एक बनियन ट्री है, इतना मोटा ट्री है, साइड में भी तो जरूरत है उसके वाटर की, तो वो कौन पूरी करेगा? वो फ्लोएम पेरेन्काइमा पूरी करेगा। लेकिन वहीं मैं बात करूं मोनोकोट स्टेम के बारे में, तो बच्चों मोनोकोट स्टेम क्या है? पतला स्टेम है, जरूरत ही नहीं है, गर्थ इंक्रीज कर ही नहीं रहा है, तो फ्लोएम पेरेन्काइमा की जरूरत नहीं है। तो प्लांट वही बनाता है जिसको ज़रूरत होती है। अगर उसको ज़रूरत होती फ्लोएम पेरेन्काइमा की तो ज़रूर वहाँ बनता, लेकिन ज़रूरत ही नहीं है, पतला है तो उसको ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। तो ये मान लो ये एक प्लांट है, पतला सा प्लांट है, तो ऊपर ऊपर वाटर की रिक्वायरमेंट है, साइड में रिक्वायरमेंट है ही नहीं। अब डाइकोट के अंदर ऐसा नहीं है, उसको तो क्या है, साइड में भी वाटर पहुंचाना है, ठीक है, वहाँ भी उसको पानी चाहिए, तो उसके अंदर हमें फ्लोएम पेरेन्काइमा देखने को मिलेगा। क्लियर? तो हमारा आंसर हो जाएगा मोनोकोटिलिडनस स्टेम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है? Large empty colourless cell of the adaxial epidermis along the veins of the grass leaves. वही मैंने बताया आपसे कि जो लार्ज एम्प्टी कलरलेस सेल्स होती हैं उनको हम क्या बोलते हैं? बुलीफॉर्म सेल्स होती हैं। और वो क्या करती हैं, जब वाटर बहुत ज़्यादा होता है प्लांट के पास तो वो क्या करती हैं, बिल्कुल फैल जाती हैं, आराम से टर्जिड हो जाती हैं, फूल जाती हैं। क्लियर? बहुत सारा पानी है लीफ के पास, लेकिन जब वाटर की रिक्वायरमेंट क्या हुआ कि उसके पास कम हुई कि यार वाटर की अब क्या है, वाटर अपने पास सेव रखना चाहिए अपन को। सन आया, सूरज आया, बहुत तेज लाइट पड़ रही है, बहुत तेज गर्मी है, तो ठीक है, क्या करेगा वो अपने आप को इन्वर्ट कर लेगा, मतलब अंदर की तरफ कर्ल कर लेगी बुलीफॉर्म सेल्स, ठीक है। तो क्या करेगी ये वाटर जो लीफ से जो वाटर जाएगा ट्रांसपिरेशन के थ्रू उसको बचाने का काम करेगी, क्योंकि प्लांट को क्या चाहिए बच्चों, वाटर की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। अगर वाटर नहीं रहेगा तो क्लोरोफिल ही जल जाएगा, ठीक है। तो क्या होगा बच्चों यहाँ पर आंसर हमारा बुलीफॉर्म सेल्स। एनसीईआरटी की सिंपल लाइन है बिल्कुल, लार्ज एम्प्टी कलरलेस सेल्स, वो क्या है हमारे पास, बुलीफॉर्म सेल्स। कुछ ज्यादा समझने वाली बात ही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए मैच द कॉलम यहाँ पर हमें करना है, लिस्ट वन और लिस्ट टू, ठीक है। पढ़ते हैं पहला, cell with active cell division capacity. हम जानते हैं एक्टिविटी, एक्टिव सेल डिवीजन कहाँ होता है, मेरिस्टेमेटिक सेल्स होती हैं जो लगातार डिवीजन फेज में रहती हैं, ठीक है। उनका काम ही क्या है, लेंथ को इंक्रीज करना। एपिकल मेरिस्टेम पे क्या प्रेजेंट होती है, ठीक है, एपिकल मेरिस्टेम प्रेजेंट होती है, और क्या करती हैं वो लगातार, उनका काम क्या है, जैसे मान लो ये प्लांट लिया मैंने, क्लियर, और यहाँ पर क्या है, मेरिस्टेमेटिक सेल्स प्रेजेंट है एपिकल मेरिस्टेम पे, और ये क्या करेगी, लगातार इसकी लेंथ को इंक्रीज करेगी। तो यहाँ पर पहला हो जाएगा हमारा मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, ठीक है। तो पहला मिलाते हैं हम एक का दो, एक का दो कहीं दे रखा है, एक का दो दे रखा है, ठीक है, ठीक है, यहाँ नहीं दे रखा है, यहाँ फोर वन और थ्री दे रखा है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सिंपल। हमारा इस ऐसे क्वेश्चन से हम टाइम को बचा सकते हैं एग्जाम के अंदर। अब देख, ठीक है, हमें जानते हैं कि cells with active cell division capacity, ठीक है, तो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू है बिल्कुल, तो बाकी हमें तीन देखने की जरूरत ही नहीं पड़ी, यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा वन। इससे हमारा टाइम यहाँ पर बच सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, सेलेक्ट द करेक्ट पेयर, ठीक है, सही जोड़ा देखना है यहाँ पर। लार्ज कलरलेस एम्प्टी, वही बात आ गई यहाँ पर, लार्ज कलरलेस एम्प्टी, तो बात हो रही है बुलीफॉर्म सेल के बारे में। क्लियर? तो ये बात हमारी गलत हो गई, ये जोड़ा हमारा नहीं मिला। ठीक है, नेक्स्ट बात कर बात करते हैं। In dicot leaf vascular bundles are surrounded by a large thick wall. ठीक है, डाइकोट लीफ की बात हो रही है, vascular bundles are surrounded by large thick walled cells, उसको हम क्या बोलते हैं? बंडल शीथ बोलेंगे। तो ये बात भी क्या है हमारी गलत हो गई। नेक्स्ट देखते हैं, cells of medullary rays that form part of cambial ring, cells of medullary rays that form part of cambial ring, और आप जानते हैं हम उसको क्या कहते हैं? इंटरफेसिकुलर कैम्बियम। पहले ही क्वेश्चन में आपको मैं डिस्कस कर चुका हूं ये वाली बात को कि जो मेडुलरी रेज होती हैं उनकी क्या है सेल, वो एक्टिव होती हैं और एक रिंग का फॉर्मेशन करती हैं, उसको हम बोलते हैं इंटरफेसिकुलर कैम्बियम। तो हमारा आंसर हो जाएगा सिंपल तीन। Clear? Next question, in tissue culture experiment, ठीक है, टिश्यू कल्चर एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं हम। Leaf mesophyll cells are put in a culture medium to form callus. भैया हमने क्या किया कि टिश्यू कल्चर मीडियम लिया, वहां पर हमने लीफ मेसोफिल सेल्स को रखा, ठीक है, कल्चर मीडियम पर, और उससे क्या फॉर्म किया? कैलस फॉर्म किया। अब कैलस फॉर्म किया गया, दोबारा से वापस से क्या हुआ? डी डिफ्रेंशिएशन होगा, ठीक है, वापस से क्या उसमें डिवीजन स्टार्ट हुआ तो क्या होगा? डी डिफ्रेंशिएशन। तो हमारा सीधा आंसर हो जाएगा यहाँ पर डी डिफ्रेंशिएशन। क्लियर? बहुत बढ़िया। Next question, given below are two statement, ठीक है, दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, देखते हैं कौन सा सही है कौन सा गलत है। Endarch and exarch are the term often used for describing the position of secondary xylem in the plant body. बिल्कुल बेटा यहाँ पर बात सही थी, लेकिन इसने पूरा काम खराब कर दिया सेकेंडरी ने। अगर यहाँ पर प्राइमरी होता तो ये हमारी बात सही हो जाती। हम जानते हैं कि एंडार्क और एक्सार्क जो है वो क्या करती है, use describing position of primary xylem, ठीक है, तो ये प्राइमरी जाइलम को बताती है, तो ये बात हमारी गलत हो जाएगी। स्टेटमेंट टू रीड करते हैं। Exarch condition is the most common feature of the root system. बिल्कुल सही बात यहाँ पर कही गई है कि exarch condition is the most common feature of the root system. हम जानते हैं एक्सार्क का मतलब कि प्रोटोजाइलम किधर है, बाहर की तरफ, पेरीफेरी की तरफ, और मेटाजाइलम अंदर की तरफ होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, एक्सार्क बोलते हैं, ठीक है। तो ये एक क्या है, कॉमन फीचर है किसका, रूट सिस्टम का। तो ये बात हमारी सही हो गई। तो देखते हैं क्या क्या, बहुत statement one and two are true, बिल्कुल नहीं, फॉल्स बिल्कुल नहीं, स्टेटमेंट वन इज करेक्ट, बिल्कुल नहीं, गलत बात हो गई। स्टेटमेंट वन इज इनकरेक्ट, ठीक है, but statement two is true. तो हमारा आंसर हो जाएगा बच्चों यहाँ पर फोर।
Clear? Next question, transverse section of a plant part show polyarch, radial and exarch xylem. बात तो यहाँ पर रूट की हो रही है, जितना हमने अब तक क्वेश्चन पढ़ा है यहाँ पर बात हमसे रूट की की जा रही है। अब देखते हैं कौन सी रूट है, डाइकोट है या मोनोकोट है, ठीक है। तो exarch xylem with endodermis and pericycle, बिल्कुल ठीक बात। The plant part is identified as, ठीक है भैया, बताओ भैया कौन सा है, कौन सा पार्ट है प्लांट का, क्या मोनोकोट रूट है, क्या डाइकोट रूट है, क्या डाइकोट स्टेम है, या फिर डाइकोट सॉरी मोनोकोट स्टेम है। तो हमने कहा कि बात तो रूट की हो रही है, तो यहाँ पर तो ये दो तो पहले ही गलत हो गए, अब दो बचे। अब बताओ क्या जवाब होगा, अब बताइए इसका क्या आंसर होगा। तो बच्चों हम जानते हैं कि पोलियार्क का मतलब six to eight vascular bundles हमें कहाँ पर दिखाई देते हैं, मोनोकोट के अंदर हमें six to eight vascular bundle दिखाई देते हैं और डाइकोट के अंदर हमें two to four vascular bundle दिखाई देते हैं। तो ये आपको पता है और एनसीईआरटी में बिल्कुल लाइन दी हुई है, तो ज़्यादा दिक्कत वाली बात है ही नहीं। क्लियर? क्लियर हुआ बच्चों? चलिए next question, consider the following plant tissue, axillary bud, ठीक है, वेस्कुलर फेसिकुलर वेस्कुलर कैम्बियम, ठीक है, इंटरफेसिकुलर कैम्बियम, ठीक है, cork cambium and intercalary meristem. यहाँ पर A B C D E दिए हुए हैं। अब क्या करना है देखिए, identify the lateral meristem among the above. हमें यहाँ पर क्या देखना है, लेटरल मेरिस्टेम के बारे में देखना है बच्चों। तो एनसीईआरटी की बिल्कुल सिंपल लाइन दी हुई है, किसके अंदर, लेटरल मेरिस्टेम के अंदर दी हुई है कि fascicular vascular cambium, interfascicular vascular cambium और क्या है हमारे पास, कॉर्क कैम्बियम। ये तीनों क्या है, एग्जाम्पल ऑफ लेटरल मेरिस्टेम। तो बताइए बी, सी और डी ढूंढते हैं, B C D, A C D बिल्कुल नहीं होगा, B C and D only. तो ये हमारा यहाँ पर आंसर हो जाएगा दो। क्लियर? चलिए बच्चों, तो इसी के साथ आज हमारे PYQs anatomy of flowering plants के खत्म हुए। I hope कि आपको चीज़ें समझ में आई होंगी और कुछ जो कुछ भी आपके डाउट थे PYQs को लेकर वो क्लियर हुए होंगे। और आप अच्छे से प्रिपरेशन करें, कुछ दिन ही शेष हैं आपके एग्जाम को, तो आप अच्छे से तैयारी करें बच्चों। Best of luck, thank you.